दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों Margdarshan GK के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है महत्वपूर्ण सोशल मीडिया के स्थापना वर्ष तथा उनके संस्थापक, साथ ही प्रमुख सोशल नेटवर्किंग साइट जैसे फेसबुक, यूट्यूब तथा ट्विटर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आगामी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन खंड के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। प्रमुख सोशल मीडिया के स्थापना वर्ष, संस्थापक तथा वर्तमान सीईओ। सबसे पहले दोस्तों हम फेसबुक के बारे में जानेंगे। फेसबुक की स्थापना कब हुई थी? तो फेसबुक की स्थापना 2004 में मार्क जुकरबर्ग के द्वारा की गई थी। फेसबुक की स्थापना में जुकरबर्ग के कुछ साथी जैसे Eduardo Saverin, Andrew McCollum, Dustin Moskovitz और क्रिस ह्यूजेज शामिल हैं। फेसबुक के वर्तमान सीईओ मार्क जुकरबर्ग हैं। आइए अब ट्विटर के बारे में जानते हैं। ट्विटर की स्थापना 2006 में की गई थी और इसके संस्थापक हैं जैक डोर्सी। दोस्तों ट्विटर की स्थापना, ट्विटर एक माइक्रो ब्लॉगिंग साइट है। इसकी स्थापना 2006 में जैक डोर्सी के द्वारा की गई थी और अभी तक इसके सीईओ पराग अग्रवाल रहे हैं, लेकिन ट्विटर जो है अब ये एलन मस्क के ओनरशिप में आ गया है और इसके वर्तमान सीईओ पराग अग्रवाल अक्टूबर 2022 तक इसके सीईओ रहे। आप जान लीजिए ट्विटर दोस्तों 2006 में जैक डोर्सी और साथियों के द्वारा इसकी स्थापना की गई है। यूट्यूब तो आप जानते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण सोशल नेटवर्किंग साइट है यूट्यूब। आप जान लीजिए दोस्तों यूट्यूब की स्थापना 14 फरवरी 2005 को चाड हर्ली, स्टीव चेन और जावेद करीम के द्वारा की गई है और इसके वर्तमान सीईओ सुसान बोजसिकी हैं। याद रखिएगा यूट्यूब की स्थापना 14 फरवरी 2005 को की गई थी। अब आइए देखते हैं दोस्तों इंस्टाग्राम के बारे में। तो इंस्टाग्राम की स्थापना कब हुई है? तो आप जान लीजिए इंस्टाग्राम की स्थापना वर्ष 2010 में केविन सिस्ट्रोम और माइक क्राइगर के द्वारा की गई और इसके वर्तमान सीईओ एडम मोसोरी हैं 2021 से। तो इंस्टाग्राम 2010 में केविन सिस्ट्रोम और माइक क्राइगर के द्वारा स्थापित किया गया है। व्हाट्सएप बहुत ही महत्वपूर्ण और प्रचलित जो है सोशल मीडिया है व्हाट्सएप। 24 फरवरी 2009 को इसकी स्थापना जेन कूम और ब्रियन एक्टन के द्वारा की गई है। वर्तमान सीईओ व्हाट्सएप के विल कैथकार्ट हैं। याद रखिएगा व्हाट्सएप 24 फरवरी 2009 को इसकी स्थापना की गई थी जेन कूम और ब्रियन एक्टन के द्वारा।
अब आइए लिंक्ड इन के बारे में जानते हैं। लिंक्डइन की स्थापना 5 मई 2003 को की गई थी और इसके संस्थापक रीड हाफमैन और उनके साथी रहे हैं और लिंक्डइन के वर्तमान सीईओ रयान रोलांस्की हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण है, लिंक्डइन 5 मई 2003 को रीड हाफमैन और उनके साथियों द्वारा जो है लिंक्डइन की स्थापना की गई थी। अब आइए देखते हैं दोस्तों क्योरा। तो ये प्रश्न पूछने का बहुत ही महत्वपूर्ण सोशल मीडिया है, आप जानते हैं। यहाँ पर लोग उत्तर देते हैं, लोग उनके उत्तरों को पसंद करते हैं और उनको शेयर भी करते हैं। साथ ही अगर आप किसी प्रश्न का बेहतर उत्तर जानते हैं तो यहाँ पे आप अपने उत्तर भी दे सकते हैं। क्योरा की स्थापना जून 2009 में एडम डी एंगेलो और चार्ली चीवर के द्वारा की गई थी और इसके वर्तमान सीईओ एडम डी एंगेलो हैं। टेलीग्राम, तो टेलीग्राम भी बहुप्रचलित सोशल मीडिया है। इसकी स्थापना 2013 में पावेल डूरव और निकोलाई डूरव के द्वारा की गई थी और टेलीग्राम के वर्तमान सीईओ कौन है? पावेल डूरव। अब एक महत्वपूर्ण सोशल मीडिया साइट है पिंटरेस्ट। पिंटरेस्ट की स्थापना 2010 में पॉल सियारा, इवान शार्प और बेन सिबलरमान के द्वारा की गई थी। इसके वर्तमान सीईओ बिल रेडी हैं। अब आइए देख लेते हैं दोस्तों सोशल नेटवर्किंग साइट के बारे में जो बहुत ही प्रचलित और महत्वपूर्ण हैं। तो सबसे पहला आप जान लीजिए फ्लेम। तो फ्लेम क्या है? फ्लेम दोस्तों ईमेल, चैटिंग या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान इंटरनेट यूजर द्वारा अवांछनीय और अपमानजनक भाग का प्रयोग इसको फ्लेम कहा जाता है। नेटिकेट क्या है? देखिए नेटिकेट जो है एटिकेट और नेटिकेट यानी शिष्टाचार या नेटाचार या इंटरनेट एटिकेट से संबंधित है। तो नेटिकेट जो है वो इंटरनेट के आचार और व्यवहार से संबंधित है। एटिकेट का अर्थ शिष्टाचार होता है और नेटिकेट नेटाचार या जिसको इंटरनेट आचार कहते हैं इसका संबंध है। और इसका कार्य क्या है? तो दोस्तों ईमेल, चैटिंग, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान सूचनाओं के आदान प्रदान के लिए प्रयुक्त अपेक्षित और शिष्ट व्यवहार इसको नेटिकेट कहा जाता है। फ्लैश क्या है? दोस्तों फ्लैश जो है वीडियो गेम्स द्वारा उपयोगी सॉफ्टवेयर और मैक्रोमीडिया कंपनी द्वारा विकसित सॉफ्टवेयर है ये फ्लैश। ये वेब पेजेस पर एनिमेशन, साउंड, इंटरैक्टिविटी आदि प्रदर्शित करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है फ्लैश। अब आइए दोस्तों जान लेते हैं कि सोशल नेटवर्क शब्द का प्रचलन या सोशल नेटवर्क शब्द का प्रयोग सबसे पहले कहाँ से हुआ है इसके बारे में। तो याद रखिएगा ये हैं जे ए बार्नेस। दोस्तों जे ए बार्नेस के द्वारा उन्नीस सौ चौवन में सोशल नेटवर्क शब्द का प्रचलन सबसे पहले किया गया था।
अब आइए जानते हैं दोस्तों यूट्यूब के बारे में थोड़ा सा विस्तार से। तो यूट्यूब गूगल इंक कंपनी द्वारा संचालित एक वीडियो शेयरिंग वेबसाइट और प्लेटफॉर्म है। इसमें कौन-कौन सी सुविधाएं हैं यूट्यूब में, तो वीडियो को अपलोड करने, डाउनलोड करने, देखने, ईमेल के जरिए भेजने, कमेंट करने आदि के लिए यूट्यूब का प्रयोग किया जाता है। और आप जान लीजिए दोस्तों, पेपल कंपनी एक है, पेपल पेपल कंपनी के तीन कर्मचारी चॉड हर्ली, स्टीव चेन और जावेद करीम ने 2005 में यूट्यूब की शुरुआत की थी। फेसबुक के बारे में जानते हैं दोस्तों, दुनिया की सबसे बड़ी सोशल नेटवर्किंग निःशुल्क साइट जो 2004 में हार्वर्ड कॉलेज के छात्र Mark Zuckerberg, Andrew McCollum, Dustin Moskovitz और एडुआर्डो सेवरिन, क्रिस ह्यूजेज के द्वारा आरंभ किया गया। फेसबुक इंक नामक कंपनी द्वारा ये संचालित है और पूरे विश्व भर में दोस्त बनाने, अपडेट रखने, कम्युनिटी बनाने, मैसेज चैटिंग करने, ऑनलाइन गेम खेलने के लिए फेसबुक का प्रयोग किया जाता है। अब आइए जान लेते हैं दोस्तों एक्रोनिम्स के बारे में कि एक्रोनिम्स क्या है। तो आप जान लीजिए दोस्तों, न्यूज ग्रुप, ईमेल या चैटिंग के दौरान कंप्यूटर संचार में प्रचलित संक्षिप्ताक्षर जो हैं उनको एक्रोनिम्स कहा जाता है। जैसे ए एस ए पी, इसका अर्थ होता है as soon as possible. F Y I यानी for your information, I M O का मतलब in my opinion, B T W का मतलब है by the way, L O L laugh out loud और टी आई ए का मतलब है थैंक्स इन एडवांस। तो ये सभी एक्रोनिम्स हैं जो कि न्यूज ग्रुप, ईमेल या चैटिंग के दौरान कंप्यूटर संचार में संक्षिप्ताक्षर या शॉर्ट वर्ड जो प्रयोग किए जाते हैं। ट्विटर के बारे में तो ट्विटर सोशल नेटवर्किंग निःशुल्क वेबसाइट है और ये माइक्रो ब्लॉगिंग की तरह प्रयुक्त होता है। शुरुआत में इसमें 140 अक्षर और वर्तमान में 280 अक्षरों के छोटे संदेश ट्वीट यानी मित्रों, शुभचिंतकों और फॉलोअर्स को भेजने में प्रयुक्त होता है। और एसएमएस ऑफ इंटरनेट यानी इंटरनेट का एसएमएस की संज्ञा जो है ट्विटर को प्राप्त है। इमोजी क्या होता है तो आप जान लीजिए, इमोजी का अन्य नाम इमोटिकॉन जो इमोशन और आइकन से मिलकर निर्मित है। और आप जान लीजिए, ईमेल और ऑनलाइन चैट के दौरान अक्षर और चिन्हों की मदद से भावनाओं यानी इमोशंस को व्यक्त करने में इमोजी का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये था अत्यंत ही संक्षिप्त में महत्वपूर्ण सोशल मीडिया, उनके स्थापना वर्ष, संस्थापक, वर्तमान सीईओ तथा सोशल नेटवर्किंग साइट के संबंध में विशिष्ट जानकारी। और ये संक्षिप्त जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।